दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूं, जिस स्ट्रेटजी को बड़े बड़े यूट्यूबर अपने ट्रेडिंग कोर्स के अंदर सेल करते हैं। लेकिन आज की इस स्ट्रेटजी की मदद से अगर आपको ट्रेडिंग का टिप ही नहीं आता है तो भी आप बड़ी ही आसानी से मार्केट के अंदर ट्रेड कर पाओगे और ये समझ पाओगे कि मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है। स्ट्रेटजी की मदद से आप बॉटम के मूव को बड़े ही आसानी से पकड़ सकते हो और साथ ही आप टॉप के मूव को भी पकड़ सकते हो। अगर आपने मार्केट के अंदर लॉस कर रखे हैं तो उन लॉस को आप प्रॉफिट में बदल सकते हो। साथ ही डेली के अंदर आप आवर ट्रेडिंग करते हो तो उस आवर ट्रेडिंग से भी छुटकारा पा सकते हो। तो चलिए फिर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप ऑप्शन के अंदर ट्रेडिंग करते हो और बिना सोचे समझे ही ट्रेड ले लेते हो और आपका लॉस हो जाता है तो ये मार्केट आपको कुछ ही टाइम में कंगाल बना देगा। वही अगर आप मार्केट के अंदर एनालिसिस करते हो, वीडियोस देखते हो, सीखते हो, समझते हो तो ये मार्केट आपको इतना पैसा दे सकता है जितना आप सोच भी नहीं सकते हो। और इन्हीं सब चीज़ों की जानकारी मैं अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी पोस्ट करता हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बॉटम के अंदर है और अगर आप अगर मान लो यहाँ पे आपने पहले ही देख लिया होता या फिर समझ लिया होता तो यहाँ से आप इस ट्रेड के अंदर एंट्री ले सकते थे और इतना बड़ा यहाँ पे जो मूवमेंट आया है इस मूवमेंट को कैप्चर कर सकते थे। और यहाँ पर मैं वही अगर यहाँ पे बात करूँ यहाँ की, तो यहाँ पर अगर आप एंट्री बनाते और यहाँ पर एंट्री बनाने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना बड़ा यहाँ पे फॉल देखने को मिला है। और इस वाले ट्रेड में अगर आप रहते तो कितना अच्छा प्रॉफिट यहाँ से आप बना सकते थे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने टाइम फ्रेम यहाँ पे पाँच मिनट का सेट कर रखा है एंड यहाँ पे कौन सी स्ट्रेटजी क्या होने वाली है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, जो लास्ट डे की क्लोजिंग होती है, लास्ट डे की ओपनिंग होती है और लास्ट डे का जो हाई होता है, क्लोज होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके सपोर्ट के लिए, आपके रेजिस्टेंस के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए एक बार चेकआउट करते हैं कि लास्ट डे की क्लोजिंग क्या थी, लास्ट डे का हाई क्या था, ये सारी जानकारी अपन चेकआउट करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको यहाँ पे सेट करना होगा पाँच मिनट की जगह पर आपको डेली का टाइम फ्रेम यहाँ पे सेट करना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे डेली का जो टाइम फ्रेम है वो यहाँ पे मैंने सेट कर लिया है। दोस्तों, अगर आप इसको यूज़ करते हो तो ये आपके ट्रेडिंग एनालिसिस में और आपकी जो लॉस होते हैं उनको रिकवर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। Because अभी आप यहाँ पर देख पाओगे इसकी बैक टेस्टिंग में मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये जो है, ये ट्रेड जो आपको मिलेगी वो बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर मिलेगी, लेकिन आपको एसएल उतना नहीं देना है। आप कहीं ये सोचने लग जाओ कि यार बड़े टाइम फ्रेम पे है तो एसएल ज़्यादा कटेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एसएल आपका छोटा ही रहने वाला है, लेकिन ट्रेड की जो एक्यूरेसी रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा रहेगी। इवन यहाँ पे आप 10, यहाँ पर आपको 10 ट्रेड मिलती है तो मुश्किल से एक ट्रेड के अंदर एसएल हिट होगा, वो भी बहुत ही कम पॉइंट का। तो एक बार मैं आपको समझाने के पर्पज़ से यहाँ से जो सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर रखे हैं मैं इनको यहाँ से हटा देता हूँ।
एंड उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मेथड है ये किस तरह से काम करता है और जब मार्केट ओपन होता है उससे पहले भी आप फाइंड आउट कर सकते हो और उसके बाद में भी पता कर सकते हो, दोनों ही सिचुएशन में ये काम करती है। तो एक बार मैं इस डे फ्रेम को थोड़ा सा जूम करके आपको समझाने के पर्पज़ से इसको जूम करता हूँ एंड उसके बाद में बताता हूँ कि ये किस तरह से काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे अपन नीचे से ही चलेंगे इसकी बैक टेस्टिंग करते हुए। मान लो दोस्तों अगर आप यहाँ पर ट्रेड कर रहे हो और आपको नहीं पता है कि आगे का मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए यहाँ पे जो सपोर्ट रेजिस्टेंस वाली ड्रॉ करने वाली जो लाइन है उसको यहाँ से उठाना है और यहाँ पर आपको इसको रख देना है। एंड फिर से एक बार एक, एक यहाँ पे सपोर्ट भी ड्रॉ करेंगे, ये रेजिस्टेंस हो गया और ये सपोर्ट हो जाएगा। दोस्तों अब आपके पास एक अच्छा सपोर्ट और एक अच्छा रेजिस्टेंस आ गया है। जैसे ही मार्केट सपोर्ट के आसपास में आता है और उसको ब्रेक करता है, यानी कि ये वाला सपोर्ट है और इसके आसपास में मार्केट आके इसको ब्रेक करता है, तो यहाँ पर आपको ट्रेड के अंदर एंट्री लेनी है। और वही रेजिस्टेंस के पास जाकर मार्केट जो है उसको ब्रेक करता है तो वहाँ पर आपको एंट्री लेनी है। यहाँ पर आपको कॉल की एंट्री लेना है और यहाँ पे आपको पुट की एंट्री लेना है। दोस्तों इसमें आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि ये जो सपोर्ट और ये जो रेजिस्टेंस है ये डे फ्रेम पे है, यानी कि ये डेली की चार्ट फ्रेम पे बन रहा है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। ये डेली का चार्ट फ्रेम वाला जो सपोर्ट होता है, जो रेजिस्टेंस होता है, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। इसका आइडिया आप मार्केट खुलने से पहले भी लगा सकते हो और मार्केट जब भी ओपन हो जाता है उसके बाद में भी ये वाली ट्रेडिंग कर सकते हो। अगर आपकी एंट्री उस दिन यहाँ पर होती एंड उसके बाद में आप देख सकते हो कितने पॉइंट का यहाँ पे मूवमेंट आपको देखने को मिला है, ये कॉल साइड के अंदर देखने को मिला है। एंड उसकी नेक्स्ट डे की बात कर लेते हैं कि उसके नेक्स्ट डे ये जो स्ट्रेटजी है ये काम कर रही है या फिर नहीं कर रही है। तो चलिए उसके लिए यहाँ पे एक सपोर्ट ड्रॉ कर लेते हैं एंड उसके बाद में क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे। तो देखिए गाइस, ना तो इसने उससे अगले दिन ना तो इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और ना ही इसने सपोर्ट को ब्रेक किया। ऐसी कंडीशन में आपको जो है लॉन्ग ट्रेड के अंदर बिल्कुल भी एंट्री नहीं लेनी है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में मार्केट क्या होता है, साइड बेस होता है और साइड बेस मार्केट के अंदर आपके एस एल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। साइड बेस मार्केट के अंदर आप ऑलवेज स्कैल्पिंग कर सकते हो। स्कैल्पिंग आप 10, 15 और 20 पॉइंट की स्कैल्पिंग कर सकते हो, जिसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है और आपके एसएल कटने के चांस भी बहुत ही कम होते हैं। तो जब भी मार्केट साइडवेज हो तो साइडवेज मार्केट के अंदर आपको लॉन्ग की पोजीशन या फिर शॉर्ट की पोजीशन कभी भी नहीं बनानी है, क्योंकि जब मार्केट साइडवेज होता है तो थीटा डीके होता है। थीटा डीके होने की वजह से आपका जो प्रीमियम है वो बार बार जो है प्रीमियम गल जाएगा एंड बार बार आपका एसएल होगा। तो चलिए फिर उसके नेक्स्ट डे बात करते हैं। नेक्स्ट डे उसके अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन आप यहाँ पर देख सकते हो ये वाला इसका सपोर्ट है एंड ये वाला इसका रेजिस्टेंस है।
तो गाइस यहाँ पे इसने सपोर्ट को भी ब्रेक किया है एंड रेजिस्टेंस को भी ब्रेक किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट को इसने ब्रेक किया यहाँ पर और यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। ऐसे में अगर आपका जो टारगेट है, मैं आपको दिखाता हूँ ये कितने पॉइंट का है। ऑलमोस्ट यहाँ पे आप, आपको ये छोटा टारगेट दिख रहा होगा, लेकिन ये एक अच्छा अच्छा खासा पॉइंट का यहाँ पे टारगेट है। प्रीमियम में जाके चेक करोगे तो प्रीमियम में भी आपको अच्छा खासा यहाँ पे टारगेट देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये वाला बॉटम और ये वाला जो टॉप है, इसके बीच में ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का गैप है, यानी 100 पॉइंट की यहाँ पे आपको ट्रेड मिली है, यानी कि इंडेक्स के अंदर आपको 100 पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिला है। अगर यहाँ पर 100 पॉइंट का मूव है तो प्रीमियम में भी काफ़ी अच्छा खासा स्पाइक देखने को मिला होगा और काफ़ी अच्छी ट्रेड आपको यहाँ पर मिलती है अगर आप यहाँ पर एंट्री लेते तो। अगर आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ एक ट्रेड मिल जाए तो उसके बाद में आपको बॉटम की एक्सपेक्ट नहीं करनी है, यानी कि बॉटम की उम्मीद आपको नहीं करनी है, because ये ट्रेड कभी भी आपको दोनों तरफ पैसा नहीं देगी। ऐसा नहीं कि यहाँ पे इसने सपोर्ट को ब्रेक किया है तो वहाँ पे भी आपका पैसा बन जाएगा और जो है रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है तो वहाँ पे भी आपको पैसा बन जाएगा। अगर इसने सपोर्ट को ब्रेक किया है तो वहीं पे ट्रेड करने की कोशिश करो। ये रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रही है, it's mean ये आपको ट्रैप कर रही है और ट्रैपिंग से बचने के लिए आपको कभी भी इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे दोनों दोनों जगह पे आपको ट्रेड नहीं करना है। तो चलिए उससे आगे की बात करते हैं। उससे आगे की यहाँ पे आप बात करोगे, ये रेजिस्टेंस हो गया और ये सपोर्ट हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे इसकी रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया है एंड उसके बाद में कितनी अच्छी यहाँ पर बाई देख सकते हो आप, कितने शानदार कितने अच्छे पॉइंटों की यहाँ पर रैली देख रैली मार्केट ने दिखाई है। और ये जो स्ट्रेटजी है, ऐसा नहीं कि बैंक निफ्टी के ऊपर या फिर nifty 50 के ऊपर ही काम करेगी। ये जितने भी इंडेक्स है, चाहे फिन निफ्टी हो, चाहे मिड कैप हो, चाहे इसके अलावा सेंसेक्स, बैंकेक्स, कोई भी इंडेक्स हो, सभी इंडेक्स के ऊपर ये इसी तरह से काम करती है। और दोस्तों इससे आप ओवर ट्रेडिंग से भी बच सकते हो। इसमें आपके ऐसे लीट होने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं, ऑलमोस्ट न के बराबर होते हैं। और इससे आप ओवर ट्रेडिंग से भी बच सकते हो। आपको एक या फिर मुश्किल से दो ट्रेड देखने को मिलती है मार्केट के अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हो कितना शानदार और कितना अच्छे पॉइंटों की यहाँ पे हम कॉल साइड में रैली देखने को मिली है। तो चलिए एक बार फिर से अगले दिन की बात कर लेते हैं। अगले दिन के लिए ये वाला हो गया सपोर्ट एंड उसके मैं रेजिस्टेंस की बात करूँ तो ये वाला हो गया रेजिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे इस, इसने यहाँ पे उससे अगले दिन रेजिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद में सात सौ अड़तीस पॉइंट के आसपास में इसने ब्रेक किया है और ये गया है यहाँ पे नौ सौ इक्यानवे पॉइंट, यानी यहाँ पे मान के चलिए डेढ़ सौ पॉइंट की यहाँ पे मार्केट ने रैली यहाँ पर दिखाई है उससे अगले दिन भी। चलिए फिर उससे अगले दिन की यहाँ पे बात कर लेते हैं। उससे अगले दिन की यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे ये सपोर्ट हो गया, सॉरी ये रेजिस्टेंस हो गया और यहाँ पर ये सपोर्ट हो गया। जैसे ही मार्केट ने यहाँ पे इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है उसके बाद में आप देख सकते हो कितने अच्छे पॉइंटों की यहाँ पर रैली देखने को मिली है।
ये यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर भी ऑलमोस्ट मार्केट ने यहाँ पे 200 पॉइंट की यहाँ पे रैली आपको दिखाई है और 200 पॉइंट इंडेक्स में बढ़ने का मतलब होता है प्रीमियम में काफ़ी अच्छा स्पाइक मिलना, one S two three, one S two four easily आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आखिर आपका एस एल किस पॉइंट के ऊपर होना चाहिए। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में आपका जो एस एल रहेगा ना वो ज़्यादा पॉइंट का आपको बिल्कुल भी एस एल नहीं रखना है। आपका जो एस एल रहेगा वो 10 से 15 पॉइंट के बीच में रहेगा। तो चलिए इससे आगे जान लेते हैं। मार्केट ने डाउन साइड में भी एक आधी यहाँ पे ट्रेड यहाँ पे दिखाई है, तो ये मार्केट के लिए सपोर्ट हो गया, सॉरी रेजिस्टेंस हो गया और ये जो है सपोर्ट है। तो इस बार मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट को ब्रेक किया है। तो यहाँ पर अगर आपकी ट्रेड होती, ट्रेड के अंदर एंट्री होती या इस वाली जगह पर, तो आप देख सकते हो कितना अच्छा और कितनी शानदार पुट के अंदर आपको रैली देखने को मिलती। अगर आपने ओटीएम भी बाई की होती यहाँ पे तो ओटीएम में भी आपको अच्छा खासा पैसा यहाँ पे बनता हुआ दिखता। और आज की जो स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर की है ये काफ़ी ज़्यादा पेड है, यानी कि इसका, इसकी जो चार्ज कर रहे हैं मार्केट में काफ़ी सारे ट्रेडर जो है अपने प्रीमियम कोर्स के अंदर इसको इन्वॉल्व करके काफ़ी अच्छा यहाँ से चार्ज कर रहे हैं। बट ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे जानने को मिली है, समझने को मिली है। तो इसके बदले में आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे आप नए हो और पहली बार मुझे सुन रहे हो, देख रहे हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। टेलीग्राम चैनल को अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए फिर दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।